यदि करनी है विषय पर मजबूत पकड़, साथ ही नौकरी पक्की, तो देखें parishkar के लेक्चर्स। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से सपना मैम धात्विक बंध को एनिमेशन के माध्यम से समझा रही हैं और आपकी केमिस्ट्री को मजबूत कर रही हैं।
मेटेलिक बॉन्ड यानी धात्विक बंध क्या होता है? हम सब जानते हैं कि जो मेटल होती है वो इलेक्ट्रॉन लूज करने की टेंडेंसी रखती है। मेटल का करेक्टर क्या होता है? धन विद्युतीय गुण, यानी जो मेटल होगी वो इलेक्ट्रॉन लूज करेगी और जब इलेक्ट्रॉन रिलीज होगा तो मेटल के ऊपर कौन सा चार्ज आएगा? पॉजिटिव आयन आएगा। इस प्रकार से हमारा जो क्रिस्टल होता है मेटल का, उस क्रिस्टल में मेटल आपस में जुड़ी रहती है। जैसे ही मेटल आपस में जुड़ी रहेगी तो उस क्रिस्टल में मेटल क्या करेगी? इलेक्ट्रॉन लूज करेगी और उन इलेक्ट्रॉन को लूज करने के बाद में जो इलेक्ट्रॉन है वो उस पूरे क्रिस्टल में इन धनायनों के चारों तरफ क्या रहेंगे? घेरे रखेंगे। इस प्रकार से यहाँ पे जो मेटल आयन है और जो इलेक्ट्रॉन रिलीज हुए हैं उन दोनों के मध्य एक प्रकार का बल लगता है जिसे कहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन फोर्स। इस इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से मेटल जो होती है उस क्रिस्टल में आपस में क्या आती है? जुड़ी रहती है। तो इसी फोर्स को हम कहते हैं धात्विक या मेटेलिक बॉन्ड। यानी मेटल का नेचर होता है इलेक्ट्रॉन त्यागने का। जैसे ही मेटल इलेक्ट्रॉन लूज करेगी, मेटल के ऊपर कौन सा आवेश आ जाएगा? धनावेश। और मेटल क्या रिलीज करेगी? इलेक्ट्रॉन। तो इस क्रिस्टल में जो इलेक्ट्रॉन रिलीज हो चुके हैं, इन इलेक्ट्रॉन और जो धनायन है मेटल बन चुकी है एम प्लस, इन दोनों के मध्य एक प्रकार का बल कार्य करता है जिसे हम कहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। इसी बीच में जो बनने वाला, लगने वाला जो बल होगा वो कहलाएगा हमारा धात्विक बंध या मेटेलिक बॉन्ड।
जॉब लेने के लिए हो जाइए तैयार। यदि आपको जॉब लेनी है तो आ जाइए parishkar. parishkar दे रहा है आपको क्वालिटी से भरे हुए लेक्चर्स। देखिए किस तरीके से आकाश जी कंपन के प्रकार को एनिमेशन के माध्यम से समझा करके आपकी केमिस्ट्री मजबूत कर रहे हैं।
आणविक कंपन में से हमारा पहले प्रकार का कंपन है जिसको हम कह रहे हैं यहाँ तनन कंपन या स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन। क्या होता है कि जैसे हमने एक ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल ले लिया, जैसे जल का एग्जांपल हम लोग लें तो यहाँ पर जल की संरचना में हम जानते हैं केंद्रीय परमाणु ऑक्सीजन दो साइड एटम हाइड्रोजन परमाणुओं से यहाँ जुड़ा हुआ है और इन दो बंध के बीच में, ऑक्सीजन हाइड्रोजन बंध के बीच में जो कोण बना हुआ है इसको हम थीटा या बंध कोण के द्वारा डिनोट कर रहे हैं। साथ ही ऑक्सीजन परमाणु के नाभिक से लेकर हाइड्रोजन परमाणु के नाभिक तक की सीधी दूरी को हम बंध लंबाई के द्वारा रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जिसको हमने नोटेशन दिया है एल। तो यहाँ थीटा और एल दो दो भौतिक राशियां हैं और तनन कंपन में हम देखें कि अगर मॉलिक्यूलर वाइब्रेशन यानी आणविक कंपन के दौरान माध्य अवस्था से जब ये इर्द गिर्द अपनी अवस्था का परिवर्तन कर रहे हैं, अगर आणविक कंपन के दौरान बंध लंबाई का मान परिवर्तित होता है लेकिन बंध कोण के मान में किसी तरह का कोई परिवर्तन ना हो, तो इस तरीके के कंपन को हम तनन कंपन या स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन कहते हैं। यानी बंध लंबाई में परिवर्तन होगा और बंध कोण के मान में किसी तरीके का कोई परिवर्तन नहीं होगा। बंध दूरी का मान या तो घटेगा या फिर बंध दूरी का मान बढ़ेगा। फिर से यह तनन कंपन दो प्रकार का होता है, नंबर एक सममित तनन कंपन और नंबर दो असममित तनन कंपन। तो देखें सममित तनन कंपन में जैसे हमने यहाँ पर एक ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल लिया हुआ है, जिसकी हमारी बंध लंबाई L है। तो यदि आणविक कंपन के दौरान बंध लंबाई घटे और दोनों बंध लंबाइयां यदि एक साथ घटें और पुनः दोनों बंध लंबाइयां यदि एक साथ बढ़ें, तो एक साथ घटना और एक साथ बढ़ना, इस प्रकार का जो वाइब्रेशन है इसको हम कहेंगे सममित तनन कंपन। बंध लंबाइयों का मान एक साथ या तो घटेगा या तो बढ़ेगा। इसी प्रकार अगर हम असममित देखें तो जैसा कि नाम से स्पष्ट है, दोनों वाइब्रेशन एक तरह के नहीं होंगे, या तो एक बंध लंबाई घटेगी और दूसरी बंध लंबाई बढ़ेगी, या फिर दूसरी बंध लंबाई घटेगी तो पहली बंध लंबाई को बढ़ना पड़ेगा। जिस तरीके से यहाँ पर हम देख रहे हैं, एक बंध लंबाई अगर घट रही है तो दूसरी बंध लंबाई बाय द टाइम बढ़ रही है। इसको हम कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसको हम कहेंगे असममित या एसिमेट्रिक वाइब्रेशन।
क्वालिटी का नाम परिष्कार। परिष्कार कभी क्वालिटी से समझौता नहीं करता और परिष्कार अपने लेक्चर्स में क्वालिटी, क्वालिटी के साथ साथ वो सारी खूबियां डालता है जिससे कि लेक्चर आप जैसे स्टूडेंट्स को बहुत ही इंटरेस्टिंग लगता है। देखिए किस तरीके से सिंपल मैम सेल को डायग्राम के माध्यम से समझा रही हैं और इस डायग्राम के माध्यम से उस सेल की पिक्चर आपके दिमाग पर छप जाएगी और आपकी तैयारी, अ, और आपकी मजबूत तैयारी आपको तैयार करेगी नौकरी के लिए।
आज हम लोग सेल्स के बारे में स्टडी करने वाले हैं। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में हम दो टाइप के सेल्स पढ़ते हैं, एक तो है इलेक्ट्रोलाइटिक सेल और दूसरा होता है इलेक्ट्रोकेमिकल सेल। तो देखिए, जैसा कि नाम से पता चल रहा है, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल का क्या मतलब है कि जो विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्ट करते हैं, यानी कि जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं उनको हम बोलते हैं विद्युत अपघटनी सेल। और दूसरे टाइप के जो सेल हैं अपने सामने, विद्युत रासायनिक सेल, ये क्या करते हैं कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करते हैं, यानी कि जो केमिकल रिएक्शंस, सबसे पहले इस सेल में क्या होता है, केमिकल रिएक्शंस और उसके थ्रू इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। तो जैसे कि हम लोग घरों में टॉर्च, घड़ियों में इस टाइप के सेल्स का यूज़ करते हैं। और इन सेल में जो एनोड है वो पॉजिटिव होता है और कैथोड नेगेटिव। और ये जो सेल है विद्युत रासायनिक सेल, इसमें एनोड नेगेटिव और कैथोड पॉजिटिव होता है और इसका एक एग्जाम्पल है डेनियल सेल। दो टाइप के सेल्स हम लोग पढ़ते हैं, एक तो है विद्युत अपघटनी सेल और दूसरा होता है इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, यानी कि विद्युत रासायनिक सेल। तो जैसे कि नाम से पता चलता है, इसमें विद्युत अपघटनी सेल का मतलब पहले हमने इलेक्ट्रिकल एनर्जी सेल में प्रोवाइड की और उससे जो भी आपने पदार्थ लिया है, विद्युत अपघट्य लिया है, उसका क्या हो गया, डिसोसिएशन। जैसे यहाँ पे हमने लिया है क्या, NaCl। तो ये जो NaCl है, मॉल्टन NaCl, ये विद्युत धारा प्रवाहित करने पर Na प्लस और Cl माइनस आयंस में डिसोसिएट हो जाएगा और ये जो आयंस है अपने विपरीत आवेशित इलेक्ट्रोड की तरफ मूव करने लग जाएंगे। तो ये जो सेल है वो कहलाते हैं विद्युत अपघटनी सेल। दूसरा जो एग्जाम्पल लिया है इसमें वो है डेनियल सेल और ये है अपना विद्युत रासायनिक सेल। विद्युत रासायनिक सेल का मतलब जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर देते हैं, यानी कि इन सेल में पहले केमिकल रिएक्शंस होती हैं और उसके थ्रू इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है।
दो इलेक्ट्रोड इसमें हमने लिए हैं, एक तो है कॉपर का इलेक्ट्रोड और दूसरा है जिंक का इलेक्ट्रोड। इन दोनों इलेक्ट्रोड्स को लवण सेतु यानी कि सॉल्ट ब्रिज से हमने यहाँ पे जोड़ दिया। अब इनमें केमिकल रिएक्शंस होती हैं। यहाँ पे जिंक को जिंक सल्फेट के सॉल्यूशन में डिप किया है और कॉपर को कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में डिप किया है। इनमें केमिकल रिएक्शन होती है। एनोड पर जो जिंक है वो दो इलेक्ट्रॉन लूज करके Zn plus two में कन्वर्ट होता है और यहाँ पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन। और कैथोड पर कॉपर प्लस टू जो आयंस है विलयन में वो दो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करके कॉपर धातु के रूप में अपचयित हो जाते हैं। तो ये अपना कहलाता है विद्युत रासायनिक सेल।
हर स्टूडेंट की जुबां पर एक ही नाम है परिष्कार। हर स्टूडेंट परिष्कार से ही पढ़ना चाहता है साइंस, क्योंकि यहाँ की साइंस सबसे डिफरेंट है, सबसे इंटरेस्टिंग है और सबसे अट्रैक्टिव है। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से भरत सर आपके सामने ग्रेबिल थैलेमाइड संश्लेषण को बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से समझा रहे हैं।
ग्रेबिल थैलेमाइड संश्लेषण। ग्रेबिल थैलेमाइड संश्लेषण वैसे प्राइमरी एमीन बनाने का मेथड है एक, लेकिन इससे हम एमिनो एसिड को भी बना सकते हैं। एमिनो एसिड को बनाने के लिए कैसे हम रिएक्शन करवाएंगे? सबसे पहले रिएक्शन करवानी है पोटेशियम थैलेमाइड की रिएक्शन हमें करवानी है। किससे करवानी है? अल्फा हेलो एस्टर से। उसके बाद हम जल अपघटन करवाकर क्या प्राप्त कर सकते हैं? अल्फा एमिनो अम्ल को प्राप्त कर सकते हैं। कैसे प्राप्त करेंगे? देखिए, सबसे पहले बात करें पोटेशियम थैलेमाइड क्या है, तो हमारे पास जो थैलेमाइड होता है उसकी हमारे पास बेस से रिएक्शन करवा के पोटेशियम थैलेमाइड बनाया जाता है, जहां पर H की जगह हमारे पास क्या आ जाता है? पोटेशियम आयन आ जाता है। ठीक है, अब नेक्स्ट है हमारे पास अल्फा हेलो एस्टर से, तो यहाँ पर हमारे पास क्रियात्मक समूह कौन सा है? एस्टर है। इससे जुड़ा हुआ पहला कार्बन हमारे पास क्या कहलाएगा? अल्फा कहलाएगा। तो अल्फा पर हमारे पास हेलोजन है, अल्फा ब्रोमो एस्टर। ठीक है, ये दोनों सबसे पहले रिएक्शन करेंगे तो यहाँ से हमारे पास ये आयन निकलेगा माइनस में, और यहाँ पर कौन सा चार्ज आएगा? हमारे पास पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव KBr की फॉर्म में यहाँ पर बाहर निकल जाएंगे माइनस KBr, और ये हमारे पास अल्फा हेलो एस्टर या अल्फा ब्रोमो एस्टर किससे जुड़ जाएगा? हमारे पास थैलेमाइड स्ट्रक्चर से जुड़ जाएगा, कुछ इस तरह से। ठीक है, अब यहाँ पर हमारा जल अपघटन होगा। वैसे हमारे इसमें जब हम जल ऐड करते हैं या वाटर ऐड करते हैं तो हमारे पास सीधा एमिनो अम्ल मिल जाता है, लेकिन समझने के लिए हम इसको दो भागों में पढ़ेंगे। कैसे? सबसे पहले जल अपघटन होता है वो कहाँ से होता है? इस तरह से यहाँ पर होगा। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा OH और यहाँ क्या आ जाएगा? H यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, तो माइनस में क्या निकल जाएगा? C2H5OH, ये हमारे पास इथेनॉल बाहर निकल जाएगा, और ये हमारे पास एस्टर क्रियात्मक समूह किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद दो वाटर मोल्स और काम आएंगे हमारे पास, वो कैसे आएंगे? ये इन दोनों बॉन्ड्स को ब्रेक करेंगे जो हमारे पास थैलेमाइड स्ट्रक्चर होगी, और यहाँ पर क्या आएगा? पॉजिटिव, और इस पर क्या आ जाएंगे हमारे पास? नेगेटिव आ जाएगा। तो वाटर मॉलिक्यूल का जो हमारे पास H प्लस और OH माइनस है, वो OH दोनों अटैक कर जाएंगे इस कार्बन पर, और H हमारे पास अटैक कर जाएगा इस नाइट्रोजन पर। ठीक है, तो एक स्ट्रक्चर तो हमारी ये वाली हो जाएगी और एक हमारे पास थैलिक एसिड यहाँ पर बाहर निकल जाएगा। ठीक है, अब जो ये हमारे पास आर है, ये आर अगर हम क्या ले लें, एच ले लें तो हमें ग्लाइसिन एमिनो एसिड मिल जाएगा, और इस आर को हम सी एच थ्री ले लें तो हमें क्या मिल जाएगा, एलेनिन यहाँ पर एमिनो एसिड मिल जाएगा।
फ्रेंड्स, ये थी परिष्कार की क्वालिटी की एक छोटी सी झलक। बीएससी, बीए, बीकॉम, बीसीए और साथ ही कंपटीशन की तैयारी के लिए parishkar college of global excellence यानी हिंदी मीडियम और परिष्कार इंटरनेशनल कॉलेज यानी इंग्लिश मीडियम के वेल क्वालिफाइड सब्जेक्ट्स एक्सपर्ट्स के द्वारा ये क्वालिटी लेक्चर्स तैयार किए गए हैं। और इस क्वालिटी को लेकर परिष्कार के बहुत सारे विद्यार्थियों ने लाखों विद्यार्थियों और हजारों कॉलेजेस में मेरिट में अपना स्थान बनाया है। आप भी उस मेरिट में आ सकते हैं और हाँ, गवर्नमेंट जॉब लेकर अपने करियर को ऊँची उड़ान दे सकते हैं। तो दोस्तों, आज ही परिष्कार के दोनों चैनल parishkar World और parishkar college को Subscribe कीजिए और हाँ, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिए जिससे सभी नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। फ्रेंड्स, आ, हमारे YouTube channel पर सब्जेक्ट्स के मॉडल लेक्चर से आपको क्वालिटी का अंदाज़ा खुद ही हो जाएगा और इस क्वालिटी को लेकर के आप IAS, RS, junior accountant, SSC, railway, bank, पटवार आदि में यदि नौकरी पक्की करना चाहते हैं तो हमारे ऐप parishkar World को आज ही Download करिए और हमारे ऐप में अवेलेबल सभी कोर्सेज को लेकर अपनी सही दिशा तय कीजिए।